ये कहानी है सोमेश और उसके परिवार की। सोमेश के परिवार में उसकी पत्नी काव्या और एक बेटी रीमा थे। सोमेश एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता था। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन फिर अचानक सोमेश जिस कंपनी में काम करता था, उस पर धोखाधड़ी के आरोप लगे और वो कंपनी रातों रात बंद हो गई। इसके साथ ही सोमेश बेरोजगार हो गया। सोमेश को अब फिक्र होने लगी। आप चिंता मत कीजिए, आपको जल्दी ही कोई दूसरी नौकरी मिल जाएगी।
नहीं काव्या, ये इतना आसान भी नहीं है। मैं जिस कंपनी में काम करता था, मार्केट में उसका नाम बहुत खराब हो गया है। मैं जहां भी नौकरी मांगने जाता हूं, पुरानी कंपनी का नाम आते ही मुझे मना कर देते हैं।
मैं जानती हूँ ये वक्त मुश्किलों भरा है, लेकिन आप हिम्मत रखिए, हम कुछ ना कुछ कर ही लेंगे। सोमेश और काव्या बातें कर ही रहे थे कि अचानक उनकी बेटी रीमा स्कूल से आ गई और आते ही सोमेश के गले लगकर बोली, पापा देखिए, मुझे क्लास टेस्ट में फुल मार्क्स मिले हैं।
अरे वाह, शाबाश बेटा, ऐसे ही मेहनत करते रहो, ओके?
पापा ऐसे काम नहीं चलेगा, आप भूल गए आपने मुझे कुछ प्रॉमिस किया था।
सॉरी बेटा, आप याद दिला दो, पापा ने क्या प्रॉमिस किया था आपको?
ओफो पापा, आप इतनी जल्दी भूल गए। आपने प्रॉमिस किया था कि इस बार दिवाली पर आप मुझे वो परी वाली ड्रेस जो हमने उस दिन मॉल में देखी थी वो दिलवाओगे, और वो कलर्ड फुलझड़ियाँ भी आप दिलाओगे ना पापा, प्लीज। रीमा की बात सुनकर सुमेश का चेहरा उतर गया। सच तो ये था कि उसके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं थे। ऐसे में वो रीमा को उसकी मनपसंद ड्रेस कहाँ से दिलवाता। कंपनी अचानक से बंद हुई थी, जिस वजह से सोमेश को उसकी तनख्वाह भी नहीं मिल पाई। सोमेश रीमा को कुछ कह नहीं पा रहा था। उसकी हालत समझते हुए काव्या ने रीमा से कहा, रीमा बेटा, आप अभी अभी स्कूल से आए हो ना, जाओ जाकर पहले अच्छे से फ्रेश हो जाओ, फिर मैं खाना लगाती हूँ। हाँ मम्मा, मैं बस जा ही रही हूँ, पहले पापा से बात तो कर लूँ। रीमा, जो कहा है वो करो, बातें बाद में होती रहेंगी। रीमा नाराज होकर वहां से चली जाती है। सोमेश अपनी बेटी रीमा से बहुत प्यार करता था। उसे उदास देखकर सोमेश को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और वो अपनी पत्नी काव्या से कहता है,
नहीं काव्या, मैं ऐसे हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठ सकता। मुझे कुछ तो करना ही होगा। हर बार हमने दिवाली कितने अच्छे से मनाई है, इस बार भी मनाएंगे। मैं रीमा से किया हुआ प्रॉमिस नहीं तोड़ सकता।
इतना कहकर सोमेश घर से बाहर निकल जाता है। वो कई जगह नौकरी के लिए बात करता है, लेकिन कहीं बात नहीं बनती। वो थक हार कर एक चाय की टपरी पर बैठ जाता है। तभी वहां एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकती है।
उस गाड़ी में से एक आदमी बाहर निकलता है और चाय वाले से कहता है,
अरे कैसे हो नंदू भैया? चलो जल्दी से चाय पिला दो, मेरी स्पेशल वाली।
जी साहब, बस दो मिनट में लाया है।
सोमेश ये देखकर चौंक जाता है कि इतना अमीर आदमी उस छोटी सी चाय की टपरी पर चाय पीने आया था और तो और चाय वाले से इतने अच्छे से बात कर रहा था। सोमेश कुछ देर वहीं रुक गया, तभी चाय वाले ने उस आदमी से पूछा।
अरे साहब, क्या बात है, आज आप खुद गाड़ी चलाकर आए हैं। आपका ड्राइवर शंकर कहाँ है?
अरे उसे डेंगू हो गया तो मैंने कुछ दिन उसे आराम करने को कहा है। अब उससे कह तो दिया, लेकिन भाई सच में उसके बिना बड़ी परेशानी हो रही है। वो मेरी गाड़ी चलाने के साथ साथ घर के दूसरे काम भी कर देता था, जैसे बाजार से घर का सामान वगैरह खरीद कर लाना, घर की साफ सफाई वगैरह। अब वो नहीं है तो मैडम भी बड़ी परेशान है।
तो साहब कोई नया आदमी रख लो ना, जब तक शंकर नहीं आ जाता।
हाँ भाई, सोच तो मैं यही रहा हूं। वैसे भी दिवाली आ रही है, बहुत काम है। कोई भरोसेमंद आदमी हो तुम्हारी नजर में तो बताना।
हाँ साहब, ये लीजिए, तैयार हो गई आपकी स्पेशल चाय है।
आह भाई वाह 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 वाह, वाकई तुम्हारे हाथ की ये स्पेशल एक तरफ, बाकी दुनिया एक तरफ।
अरे साहब, ये तो आपका बड़प्पन है जो इतने बड़े आदमी होकर भी मेरी टपरी पर चाय पीने आते हैं आप।
अरे नाना नंदू भाई, अमीर गरीब जैसा कुछ नहीं होता, बस वक्त का ही सारा खेल है। कोई काम छोटा नहीं होता। अब तुम ही बताओ, अगर तुम ये चाय बनाने का छोटा काम समझ के छोड़ दो तो मुझे मेरी स्पेशल चाय कहां मिलेगी? हाँ? <laughs>
पास ही खड़ा सोमेश ये सारी बातें सुन रहा था। उसे उस आदमी की बातों ने सोचने पर मजबूर कर दिया। उसने कुछ देर वहीं इंतजार किया, फिर जब वो अमीर आदमी चाय पीने के बाद अपनी गाड़ी की तरफ जाने लगा तो सोमेश उसके पास गया और हाथ जोड़कर बोला।
सर, अगर आपको ड्राइवर की जरूरत है तो मैं मैं ये काम बहुत अच्छे से कर सकता हूं। पर तुम हो कौन?
सोमेश उस आदमी को अपने बारे में सब कुछ बताता है। उस अमीर आदमी का नाम अभिलाष था और वो शहर का एक बड़ा बिजनेसमैन था। वो उसी वक्त सोमेश को अपने ऑफिस में एक अच्छी नौकरी दे सकता था, लेकिन उससे पहले उसने सोमेश को परखने का फैसला किया और सोमेश से कहा।
देखो सोमेश, मैं जानता हूं कि तुम्हारी कंपनी बंद होने में तुम्हारी कोई गलती नहीं है, लेकिन इसी का नाम जिंदगी है मेरे भाई। तुम्हें खुद को साबित करना ही होगा। मैं तुम्हें अपने ड्राइवर की नौकरी दे सकता हूं, लेकिन साथ में तुम्हें मेरे घर के भी काफी सारे काम करने होंगे, जैसे मेरा पहला ड्राइवर करता था। जी सर, मैं मैं करूंगा ना सर, सारे काम करूंगा मैं। आपने ही तो कहा था अभी कि कोई काम छोटा नहीं होता।
अभिलाष सोमेश पर भरोसा करके उसे ड्राइवर की नौकरी दे देता है। सोमेश भी मन लगाकर काम करता है। वो गाड़ी चलाने के साथ साथ घर की साफ़ सफ़ाई जैसे काम भी अभिलाष के लिए पूरे मन से करने लगा। उसने कभी किसी काम के लिए मना नहीं किया। दूसरी तरफ़ सोमेश की पत्नी काव्या को ये सब देखकर बहुत बुरा लग रहा था। एक दिन वो अपनी बेटी रीमा से बोली, रीमा, बेटा इधर आओ, मुझे कुछ बात करनी है आपसे। हाँ मम्मा, बताइए। रीमा, बेटा पापा बहुत मेहनत कर रहे हैं ताकि दिवाली पर आपकी फेवरेट ड्रेस आपके लिए खरीद सके। तो हमें भी उनकी मदद करने के लिए कुछ तो करना चाहिए ना? हाँ मम्मा, हम करेंगे ना। बताइए हम पापा की हेल्प कैसे कर सकते हैं? बेटा, हमारे पास पिछले साल के जो दिए बचे हुए हैं, आप उन्हें अच्छे से डेकोरेट करो। और हमें डेकोरेशन का दूसरा सामान भी बनाना होगा, जिसे बेचकर हम पैसे कमा सकते हैं। और ऐसे हम पापा की हेल्प कर सकते हैं। वाह मम्मा, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। फिर काव्या और रीमा मिलकर काफ़ी सारे दियों को डेकोरेट करते हैं और अपने हाथों से सजावट का काफ़ी सारा सामान भी बनाते हैं। वो अपने घर के बाहर ही सारा सामान बेचने लगते हैं। सुबह से शाम हो जाती है, लेकिन उनका एक भी सामान नहीं बिकता। ये देखकर रीमा उदास हो जाती है और अपनी माँ से कहती है, ये क्या मम्मा, हमारा सामान तो कोई खरीद ही नहीं रहा। अब हम पापा की हेल्प कैसे करेंगे? कोई बात नहीं बेटा, आज नहीं बिका तो कल बिक जाएगा। चलो अब घर चलते हैं, कल फिर से कोशिश करेंगे। लेकिन मम्मा, कल तो दिवाली है, अगर कल भी सामान नहीं बिका तो? काव्या के पास रीमा के सवाल का कोई जवाब नहीं था। वो आँखों में आँसू लिए सारा सामान समेटने लगी। तभी वहाँ एक महिला आई और रीमा से बोली, अरे वाह, कितने सुंदर हैं ये दिए, इन्हें किसने डेकोरेट किया है? मैंने किया है आंटी, आप इन्हें खरीद लो ना प्लीज़। और ये झालर देखो, ये मैंने और मम्मा ने मिलकर बनाई है, इसे भी ले लो प्लीज़। आप ये सामान नहीं खरीदोगे तो मैं अपने पापा की हेल्प नहीं कर पाऊँगी। मेरे पापा मेरे लिए दिवाली पर परी वाली ड्रेस लाने वाले हैं और इसके लिए उन्हें बहुत सारे पैसे चाहिए, इसलिए मम्मा और मैं उनकी हेल्प कर रहे हैं। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो ऐसा करो, अपने सारे दिए और हम्म, ये बाकी का सारा सामान भी सब कुछ पैक कर दो। क्या सारा का सारा? आप सच कह रही हैं मैडम? हाँ, मुझे ये सब चाहिए। इस प्यारी सी गुड़िया ने कितने प्यार से बनाया है ये सब। इससे अच्छा सामान तो मुझे पूरे मार्केट में नहीं मिलेगा। आप जल्दी से ये सब पैक कर दो।
काव्या और रीमा खुशी खुशी सारा सामान पैक कर देती हैं। वो महिला उस सामान की कीमत से ज़्यादा पैसे उन्हें देती है और फिर वहाँ से चली जाती है। शाम के वक्त सोमेश काम से थका हारा घर वापस आता है। वो बहुत उदास दिख रहा था। काव्या सोमेश से कहती है, क्या हुआ? आप इतने उदास क्यों हो?
क्या बताऊँ काव्या, मैंने बहुत कोशिश की पर मैं सर से पैसे मांगने की हिम्मत ही नहीं कर पाया। सोचा कि दिवाली के मौके पर वो खुद ही कुछ ना कुछ दे देंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। कल दिवाली है, अब मैं रीमा को क्या मुँह दिखाऊँगा? ड्रेस तो बहुत दूर की बात है, मेरे पास तो उसके लिए फुलझड़ियाँ लाने तक के पैसे नहीं है।
आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, हमारी दिवाली इस बार भी रोशन होगी। रीमा की फेवरेट ड्रेस भी आएगी और उसके लिए फुलझड़ियाँ भी।
अ, लेकिन कैसे रीमा? पैसे कहाँ हैं हमारे पास?
काव्या के पास जो पैसे थे उन, उनके बारे में वो सोमेश को बताने ही वाली थी कि वहाँ अभिलाष आ जाता है। उसके साथ उसकी पत्नी मानसी भी थी। मानसी वही महिला थी जिसने रीमा और काव्या का बनाया सारा सामान खरीदा था। उन दोनों को देखकर सोमेश चौंक जाता है और कहता है,
अरे सर, मैडम, आप यहाँ मेरे घर पर आइए ना।
मैडम आप आप तो? हाँ मैं वही हूँ जिसने आपका सामान आपसे खरीदा। सोमेश मेरे घर पर ही काम करता है। परसों की बात है, काम करते हुए सोमेश की जेब से आपके पूरे परिवार की फ़ोटो ज़मीन पर गिर गई थी। और जब मैंने आपको और आपकी बेटी को सड़क पर सामान बेचते देखा तो मैं आपको तुरंत पहचान गई।
सामान? कैसा सामान काव्या?
काव्या सोमेश को सब कुछ बताती है, फिर अभिलाष सोमेश से कहता है,
सोमेश, ये तो मैं पहले दिन से ही समझ गया था कि तुम काबिल हो, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें परखना चाहता था। और फिर जब मानसी ने मुझे तुम्हारे परिवार के बारे में बताया तो यह बात साफ़ हो गई कि तुम और तुम्हारा परिवार भले ही हालात से मजबूर हो, लेकिन कमज़ोर नहीं हो। अब से तुम मेरे लिए ही काम करोगे, लेकिन मेरे ड्राइवर बनकर या मेरे घर के लिए नहीं, बल्कि मेरे ऑफ़िस में, अपनी काबिलियत के हिसाब से एक अच्छी पोस्ट पर।
हाँ और रीमा, बेटा यहाँ आओ, ये देखो, ये रही तुम्हारी फेवरेट परी वाली ड्रेस और ये सारी फुलझड़ियाँ। यही चाहिए थी ना आपको? आपने अपने पापा की इतनी हेल्प की तो ये सब आपके लिए। Thank you aunty. Somesh और काव्या ये सब देखकर भावुक थे। वो हाथ जोड़कर अभिलाष और मानसी का शुक्रिया अदा करते हैं। अब वो खुश थे। उन्होंने अपनी मेहनत से अपनी मुश्किलों को हरा दिया था और अपनी दिवाली को अपनी हिम्मत की रोशनी से रोशन कर लिया था।